नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। जयंत जी, आप हमारे साथ आज हैं। शशांक जी, एक बारी परिचय में बस एक बात जोड़ना चाहूँगा जयंत जी के बारे में कि वित्त मंत्री भी रहे हैं, सिविल एविएशन के भी मंत्री रहे हैं और अभी बहुत एक बड़ा और इम्पोर्टेंट पदभार जो इनके पास है वो पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी जो है फाइनेंस की, उसके चेयरपर्सन हैं और कई अच्छी चीज़ें, नई चीज़ें कर रहे हैं। शशांक श्रीवास्तव भारत की सबसे बड़ी गाड़ी बनाने वाली कंपनी चार दशकों से और आज विदेश में भी बहुत बड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट करने वाली कंपनी, उसके सीनियर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। आज टॉप गियर में Economy और आप देख रहे हैं कि गाड़ी बनाने वाले और अर्थव्यवस्था को संभालने और चलाने वाले साथ में बैठे हुए हैं। जयंत जी, आपसे शुरुआत करूंगा और अगर हम अभी अपनी अर्थव्यवस्था के बारे में अगर बात करें तो मेरे मन में तीन लाइन आती हैं जो मैंने लिखी हैं आपके सामने, मैं उनको रखूंगा और आपसे प्रतिक्रिया चाहूंगा। गाड़ियां बिक रही हैं, लंबी वेटिंग लाइन भी है, ग्रोथ घट रही है और महंगाई बढ़ रही है। तो भारत की अर्थव्यवस्था टॉप गियर में जाने से पहले कहीं न्यूट्रल में तो नहीं आ रही है?
बहुत बहुत धन्यवाद सिद्धार्थ जी और सब आज तक के दर्शकों को मेरा झारखंडी जोहार। आप लोगों ने इस कार्यक्रम के लिए जो टाइटल चयन किया है वो बिल्कुल सही चयन है, टाइटल है, क्योंकि अर्थव्यवस्था सही रूप से टॉप गियर में यानी फोर्थ गियर में चल रही है और चलती भी रहेगी। विश्व में अगर आप देखें तो आपको नज़र आएगा कि और सब जो मेजर इकोनॉमीज़ हैं, जो बड़े-बड़े देश हैं, उनकी अर्थव्यवस्था इस समय डामाडोल है। चाहे वो चीन की अर्थव्यवस्था हो, अमेरिका की हो, यूरोप की हो, सब जगह अगर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि एक तो उत्पादन का दर यानी जीडीपी ग्रोथ रेट जो है वो कम होते चले जा रहा है और महंगाई जो है अभी भी चरम सीमा पे है, सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट। इसके मुकाबले में अगर हम भारत को देखें तो आज भारत एक चमकता हुआ सितारा है, जहां महंगाई कम होती चली जा रही है, छः परसेंट से कम होती चली जा रही है और जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है वो साढ़े छः, सात परसेंट से बढ़ता चला जा रहा है। और इसलिए आज विश्व में और सब जब सेकंड गियर में है, थर्ड गियर में है, हम फोर्थ गियर में हैं, हम टॉप गियर में हैं। और जो निवेश आ रहे हैं, जो सरकार की नीतियां हैं, उनको अगर हम लोग देखें, और नीतियों में सिक्स टाइम्स थ्री करता हूं मैं, सिक्स टाइम्स थ्री क्यों? क्योंकि छह हमारी ऐसी नीति हैं जो तीन-तीन शब्दों वाली हैं, जो बहुत ही प्रभावशाली और अहम है हमारे लिए। पहला डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, दूसरा यूपीआई जो बड़े तेज़ी से आप सब डिजिटल ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, तीसरा जीएसटी जिसके द्वारा फॉर्मलाइजेशन हो रही है, हम, हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है, चौथा आईबीसी, आईबीसी के द्वारा हम लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ है, पांचवा एआईएल यानी एयर इंडिया लिमिटेड प्राइवेटाइजेशन हो गया, और छठा जिसके बारे में अभी कहा गया मैंने और मारुति को भी मुझे लगता है इससे बहुत लाभ मिल रहा है, वो है पीएलआई यानी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव।
पीएलआई।
जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने बड़े कुशलता से पीएलआई को अमल किया है पिछले कुछ बजटों में और उसका अब हमें प्रभाव नज़र आ रहा है। वो यह है कि अगर आप फैक्ट्री भारत में अगर आप लगाइएगा तो उस फैक्ट्री के लिए आपको जो सब्सिडी और इंसेंटिव्स जो मिलेंगे उस पर आप बड़े पैमाने पे फैक्ट्री का प्रोडक्शन आप बढ़ा पाएंगे और जब प्रोडक्शन बढ़ेगा तो हमारा रोजगार भी बढ़ता है और रोजगार जब बढ़ता है तो हम लोगों का एक्सपोर्ट भी अच्छा होता है और इससे हमारी अर्थव्यवस्था बड़ी तेज़ी से बढ़ती है।
जी,
तो ये सब जो मैंने कहा छः सिक्स टाइम्स थ्री को आप ले लें, ये जो हमारी नीतियां हैं इसके कारण अर्थव्यवस्था इस समय बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है, एक्सेलरेट कर रही है और टॉप गियर पे है।
टॉप गियर में है। मैं इसमें तीन आपने अक्षर वाले छह बताए, मैं सातवां जोड़ना चाहूंगा, वो चार अक्षर वाला है और उसे नमो कहते हैं, पर आपसे उस पर फिर से बात करूंगा। शशांक जी, एक बात बताइए हमारे दर्शकों को, पिछले कुछ समय में गाड़ियों की अवेलेबिलिटी में देरी हुई, पर एक नया कीर्तिमान आपकी कंपनी ने शायद आज स्थापित किया है, जो मुझे जानकारी मिली।
जी।
दिल्ली से मुंबई, और हमारे दर्शकों को जान के शायद ये आश्चर्य होगा, एक लीटर पेट्रोल में, गाड़ी महंगी है, चौदह सौ किलोमीटर, तो ये कीर्तिमान कैसे हुआ? जापानी टेक्नोलॉजी और भारतीय बुद्धि।
जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया कि ये एक हाइब्रिड गाड़ी है, स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड ग्रैंड विटारा। एक टैंक फुल में, एक लीटर में नहीं, एक टैंक, एक टैंक फुल में यहाँ से मुंबई गाड़ी actually it did about 1400 kilometre plus, almost 1600 kilometres.
एक टैंक फुल में, मतलब साठ लीटर में, साठ लीटर की टैंक लगभग होगी।
जी, 60 से कम है इसमें, 48 या 49 लीटर की टंकी है।
अच्छा
तो it has that's the type of fuel efficiency. और ये ज़रूरी भी है जो हमारे नॉर्म्स हैं आज के दिन में एमिशन के, उसको मीट करने के लिए जो कैफ़े के नॉर्म्स हमारे इंडस्ट्री में आ रहे हैं, तो उसको मीट करने के लिए भी ये ज़रूरी है कि फ्यूल एफिशिएंसी बढ़े गाड़ियों की, और यही आपने इस गाड़ी में देखा ग्रैंड विटारा में। और जहाँ तक इंडस्ट्री का सवाल है, और मैं पूरी तरह से एग्री करता हूँ जयंत जी से जब उन्होंने बोला ये टॉप गियर में है, क्योंकि इस साल की ये इम्कान है कि इंडस्ट्री का जो टोटल सेल है वो लगभग अड़तीस लाख, मैं पैसेंजर कार की पैसेंजर व्हीकल्स की बात कर रहा हूँ, अड़तीस लाख पचास हज़ार के करीब होगा, जो अभी तक की जो तारीख है हिंदुस्तान की उसमें सबसे ज़्यादा है। उससे पहले 2018 में था। और सभी पहलुओं में मैंने देखा है कि चूँकि ऑटो इंडस्ट्री बहुत क्लोजली रिलेटेड है, ये, ये, जो इंडस्ट्री जो माशी ग्रोथ है उसमें जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, तो इस वजह, इस वजह से हम उसको बहुत ट्रैक रखते हैं, keep track, we keep very close track of the economy, and we do find that there is resilience that has been shown by the Indian economy has led to this record year so far for the auto industry.
जी जी।